हलो एन वैल्कम अगेन इस वीडियो में हम ले से डिली की तरफ ट्रवल कर रहे हैं और ये ट्रैवल हम ने नॉन स्व टॉप किया हैं इसमें हमें बहुत सारी दिक्त-परिशनिया भी आई हैं जो आटील में कब्सार की हैं और बद Platz रही हैं पूरी बरff में लेक से आके करू में ये मिल्टरी एरिया से पहले ही यहां पर एक ये गेस्ट house ग rails करके तो बहुत ही बढ़िया है और सच में घर जैसी फिलिंग नहीं यह जए अच्छा खाला बहुत ही अब्याb यहार बहुत सब कुछ बहुत बढ़िया है यहाँ पर जरूर आये इस से मनाली और इधर से ले से अगर आव ऐसार रुकना चाहते हैं शाम कर डायम हो गया है कुछ है तो अब यहां से रुक्झे आप याँ यह उपसी से आगे बढ़ते हैं तो यह पहाडिया हमार को देखती हैं इनका कलर को चल semaine एक और को मैंने पहली पर देखी हैं आप ने देखी हैं अच्छा मैं आपको यह पे एक और चीज़ बता दूं कि हमारेップ को कारुध से पहले हमने पति को हम पहूंचने वाले हैं और आपको यह कहते हैं हम पहुंचने वाले हैं थाख मी नियुक्त है wooden पूंचने वाले हैं थागओ अपको और बढ़ी हि데 लिजयcus प्रक्राइब की रोड थोड़ा सा खराब सब्सक्राइब है कि जिसे आप पैंगोंग लेग की तरफ कह दे वहां पर सिंगल ही था मतलब एक ट्रक से जादा एक इंच भी जगह नहीं थी वैसे का था वैसा यहां नहीं है यहां पर क्लियर करके तू में आपको जगह मिल जाएगी और ऑल्मूस यहां पर दूसरी साइट से भी क्लियर कर दिया है उसमें एक लेयर से और दिख रही है जो कि वह भी लग रहा है कि वह जल्दी को भी क्लियर हो जाएगा तो इस पास में टूवे ट्राफिक चा सकता है और देखिए क्या मस्त व्यू है काले बादल सफेद स्नो और रोड मस्त अब्स नंच गये हैं त सब्सक्राइब कर देखिए कि यह है तांग लंग लापास है कि यहां पर होंस्ते भी है नुवांग थोड़ा आगे होगा शेंद और यह तांग लंग लंग लापास अ कि बहुत बढ़िया कि वाल्तिट्यूट यहां पर है सत्रह हंजार सम्थिंग फूट यह है ट्वल्थ हाइस पास इन दो वर्ड तांग लंग लाज से नीचे उतरते ही हमारे को काफी अच्छी रोड मिल गई है और मैं यही कुशिश कर रहा हूं कि यह रोड जल्दी से कवर हो जाए पर और यहां पर इस अगुँआ करना करका गया है और हैं यहां पर इसे Ärbbles इस बाद यहां पर क्रॉस करकें आपको धिकाया था रोड को और इसके बाद यहां पर लेंट स्लैड युए है उसको clear कर रहे हैं इस वज़े से जाम लग रहे हैं जैसे clear हो जाएगा फिर उसके बाद गाडियों को यहां से बेज़ देंगे रस्ता और बत्तर होता जा रहा है और हमने किसी से पुछा तो उन्होंने बताया कि आगे रस्ता और भी खराब है In fact, वहां रस्ता ही नहीं है बिलकुली ओफ रूड है वहां से हुकर हमें जाना पड़ेगा अभी पांग रह गया करीब 68 किलो मीटर और देखिए रस्ता रस्ता ही नहीं है एक्चल में यह पुरा ही ओफ रूड है कि देखिए बिल्कुल भी रस्ता नहीं है यह बस गाडियों का चांसा टायर के निशान है वहाँ हम चल रहे हैं और यहां चाहिसी भी आ गई है और देखिए गाडी भी कैसी आवास कर रहे हैं यहां पर हम पहुंचे हैं आगे लगता है थोड़ा सा ठीक होगा यहां से बहतर है और यहां प्राइट में देखेंगे तो यहां पर फूल है जो कि शर्द बंद है जिसके नहीं से यह नीचे से रस्ता बना दिया है हमारे आगया 820 गाड़ी चल रही है इसलिए हमारे को थोड़ा होसला मिल रहे हैं लेकिन हमारी गाड़ी फिर भी सिडान है टायस निकल जाते हैं लेकिन कई बारी बूट लग जाते हैं तो हमारे को इसका ध्यान रखना पड़ रहे हैं बहुत ही खराब रहता है बहुत ज्यादा अभी तक मैंने कभी इतना खराब रहता ने देखा है लेकिन यह एडवेंचर है यहां पर आने में मजा है सर्चु करीब 62 63 km रहे अभी तक तो आएवाज आई नहीं है और अब आवाए विल्ला गया आवाज किया हमने आसे ने कर ली है जड़े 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 एक बर फिर से कोशिश कर रहे है बिना आवाज निकाले लगाए लगवाए हम गाडी निकाले जड़े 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 लूंचंगला पर है यह सीधर सीधर रस्तबंद है इसलिए हम यह आफ रोड करके हैं उपर चड़ा लेकर रहे हैं इसका ही है लूप से नीचे उतरते ही रस्ता बहुत ही मजदेदार हो जाते हैं एक दम स्मूथ हैं सर्चू में यहां पर बहुत लंबी लाइन लगी है इसलिए थोड़ी देर साइड में रोकने के लिए बोला है ट्राफिक पहले क्लियर हो जाए उसके बास चाह जाने दें एक ही वीकल निकल सकता है हमने साइड करके रखा हुआ है ताकि एजिली उनको पास मिल जाए हम जाम में से निकल चुके हैं सर्चू के जाम से बहुत ही नेरो है वो रूड जिस वजे से बहुत ट्राफिक लगा हुआ है और आगे दिखते है आगी का किसी ने बता दें आपको सर्चू में आपको टेंट फैसिलीटी मिल जाएगी अगर आप चाहते हैं तो यह रुक सक रहे हैं कि आगे का भी अपडेट आपको देते रहेंगे का रस्ता जब तक पास नहीं कवर होता बहुत नहरो है तो ऐसी धीरी धीरे साइट देकर ही आगे बढ़ा जा सकता है में गाड़ी लगा के हमें साइट देनी पड़ रहे हैं पूरी बरफ में बारल आचला के पहाड़ी पर हम चड़तो रहे हैं लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अब दिर्न धल गया है अब रोश्नी बहुत कम होगी और आगे बरफ भी है अब बारल आचला क्रॉस हो जाएगा तो आगे कर रस्ता हम कवर कर पाएंगे अब भी बारल आचला पर यहां पर स्नौ गैलरी हमने अभी क्रॉस किये और यहां फिर से जाम लग गया है बहुत नेरो रसा है इस पुझे से बार-बार जाम लग रहे हैं कि टाइम हो गया है साड़े आठ और हमार को एक और स्नौ गैलरी में से निकलना पड़ेगा अभी और यहां भी स्नौ मैल्ट होकर नीचे कीचड़ बना हुआ है अगर रूपना पड़ता है तो काफी प्रॉब्लम हो जाती है लेकिन अभी हम चलते ही जा रहे हैं बार-बार जब थी और बीच-बीच में गाड़ी ही काफी स्किट कर रहे थी लेकिन फाइनली अब हम नीचे उतर रहे हैं बार अला चला से नारचा चैक पूस्ट जहां पर हम एंट्री कर वा रहे हैं डारचा ब्रीच हम पहुंचे हैं जिसपा और हम रुके हैं जिसपा यहां भी है और बिल्कुल यह रोड यहां से जा रहा हूं और यह रोड से नीचे उतर कर इनकी पार्किंग है और यह रेस्टोरेंट है अभी अल्मोस्ट साड़े नौ बजे और यह भी खुला है तो शायद दस वज़ेता खुलता ही हो गाई वाला हम कर रहे हैं रात में सफर और के तरनाक लगते हैं चलिए आपने दिन का सफर बहुत देखा होगा अब दिखाते हैं रात में कैसा लगता है यह के लॉंग से मनाली का सफर हम पहुंच गए हैं के लॉंग और यहां सब कुछ बंद है हम यहां से क्रॉस करके जा रहे हैं कुछ गैस्ट हुसे और हुटल्स है और एटीम से वही उपन है बाकी सब चीज़े बंद है अब टाइम हुआ है करीब ऑने 11 और हम यहां से क्रॉस करके जा रहे हैं के लॉंग का पेट्रॉल स्टेशन कारू के बाद जो की ले से 42 km पहले है वहां पर मिला था अब उसके बाद सीधा ही यहां पर मनाली से पहले क के लॉंग में हैं तो अगर आप ले की तरफ जा रहे हैं तो यहां से फैल कर वाले और उसके बाद आपको सीधा कारू में मिलेगा हम पहुंच चुके हैं अटल टैनल यहां से टैनल 500 मीटर्स दूर है और यह रिस्ता हमने एक ही दिन में ट्रेवल किये है अभी आगे और भ बताते हैं कि कितने किलो मिटर्स रहे गए है यह टैनल को कवर होने के लिए यह है इसका मनाली साइड वाला एंटरंस हम यहां पर पहुंच गए हैं और अगर आप मनाली की तरफ से आ रहे हैं तो आपको यहां से एंटर करना पड़ेगा टल टैनल में हमने ले से करीब 42 किल तो यह 25 का पेट्रॉल में हम ले से मनाली तक आ गये हैं यह बेडें देखो उनकी वाज़े से हम रुक्यों है और यहां से दिली 500 किलोमेटर है और चंडी का 262 और बेडें यह मनाली वाली पुरानी टर्नल है जो पहले भी इसमें ट्रावल किया करते थे अब इसको क्रॉस क करके हम पंडो की तरफ निकलेंगे हम अभी दिली की तरफ ही जा रहे हैं लेकिन बीच में पंडोर लेक के पास में हमारे को डावर्ट कर दिया है बोल रहे थे कि अभी रस्ता बंध है आगे मंडी और नेर्चॉक वाला तो अभी चाल चॉक होकर हम सुन्दरनगर की तरफ तरफ द्यूक होगे जा रहे हैं यह इंटेरनल रोड है हमाचल की जिसके उपर हम अभी जा रहे हैं अभी एक धंटा और शयद एक आदा पोना गंटा हम ने इस पर ट्रावल कर लिया वी इतना और कर नहीं इस पर ट्रावल गया है और अब ही रात के कि तीन बेजेगा हम इ यहां पर यह कालर CNJ pump है, यहां पर हुम CNJ फिल करा रहे है, 86 रुप इसके CNJ है सीरकपुर पहुंचकर हम ही लगा कि अब गाड़ी भी क्लीन करवा लेनी चाहिए हमने लास्ट इम अनन्दपुर साहिम में CNJ फिल करवाई थी, अभी हम दिली की तरफ बढ़ रहे हैं और दिली की तरफ आप कभी भी चल रहे हैं तो आप को कर लाल में चार CNJ pump मिलेंगे आइजीयल के दो इस तरफ और दो इस तरफ मेरी रेक्मेंडेशन है अप आइजीयल करनाल से ही फिल करवाए एक तो वह ऑनलाइन पप है दूसरी बात है उनका प्राइस भी कम रहत है अगर आप यहां डेली चंडी का टूप पर चल रहे हैं तो आप ज़रूर से आईजीयल से एंजी फिल करवाएं